हेलो फ्रेंड्स, आज के क्लास में हम pastry का sponge बनाना सीखेंगे और नेक्स्ट क्लास में pastry को आइसिंग करेंगे। तो इसके लिए मैंने प्रीमिक्स लिया है और उसके साथ पानी लिया है और ऑयल लिया है। इसके लिए मैंने प्रीमिक्स लिया है 200 ग्राम, वाटर लिया है 120 ग्राम, ऑयल लिया है 20 ग्राम। ये मैंने तीन सेम साइज़ का ग्लास लिया है। अब जो 200 ग्राम का प्रीमिक्स हमने नाप के लिया था, अभी इसी में डालेंगे, ताकि अगर कभी आपके पास मेज़रमेंट weighing मशीन ना हो तब भी आप बना सको। ये देखिए, ये 200 ग्राम प्रीमिक्स को आप एक ग्लास में डालिए, देखिए कितना हो रहा है। ये आपके लिए बहुत इजी रहेगा। बस मेज़रमेंट को आप अंदाज़ कर लीजिए कि ग्लास में इतना हुआ था। अब एक ग्लास भर चुका है, अब दूसरा ग्लास में डालते हैं। मतलब 200 ग्राम प्रीमिक्स हमारा डेढ़ ग्लास में हुआ, भर गया। ये देख लीजिए, ये आधा है। अब मैं प्रीमिक्स को बोल के अंदर डाल लेती हूँ। अब हम पानी को मेज़र कर लेंगे। सेम वही ग्लास में मैंने 120 ग्राम पानी लिया था 200 ग्राम प्रीमिक्स के लिए। अब देख लीजिए, पानी भी आधा से कम हो रहा है। बस ये चीज़ आपको याद रखना है कि जो ग्लास में मेज़र कर रहे हो उसमें कितना हुआ था, नहीं तो आप एक मार्क कर सकते हो नेल पॉलिश से किसी से कि 120 में यहाँ तक हुआ था। अब प्रीमिक्स के अंदर पानी को भी डाल देते हैं। अब ऑयल को मेज़र कर लेते हैं। ऑयल एकदम नीचे है, मैंने ग्लास में मेज़र किया है। आप चाहो तो कटोरी में भी कर सकते हो। प्रीमिक्स में मैंने पानी डाल दिया था, अब इसको मिक्स कर लेते हैं। अब जब भी व्हिस्कर से बनाएं तब थोड़ा सा प्रीमिक्स को छान लीजिए, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत गुठली रह जाता है। अगर आप छान लेते हो तो बहुत अच्छा होता है। ऐसे ही लगातार इसको मिक्स करते चलेंगे। एक बार आप कहीं पे भी हाफ़ किलो के लिए जितना प्रीमिक्स लगता है, जितना पानी लगता है और जितना ऑयल लगता है, आप उसको मेज़र करके ले आओ, बस अंदाज़ रख लो, फिर बाद में उतना दे के आप बनाओ। जैसे हाफ़ किलो का मेज़र किए, एक किलो का करना है तो उसी रेसिपी को डबल कर दीजिए, डेढ़ किलो का करना है तो उसी रेसिपी को ट्रिपल कर दीजिए। ऐसे ही कीजिए तो आपको weighing मशीन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और कभी-कभी क्या होता है, weighing मशीन अचानक ख़राब हो जाता है तो उस टाइम पे आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। अभी मैं ऑयल डाल देती हूँ, अब मिक्स कर लेंगे। बैटर बनाने से पहले मैंने ओटीजी को 170 डिग्री पर 10 मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए रख दिया है। अगर आप ओटीजी में बेक करते हो तो ठीक है, अगर नहीं करते हो, पतीला, कढ़ाई या कुकर किसी में भी कर रहे हो तो तब भी आपको प्री हीट होने के लिए उसको रख देना है। अब बैटर बन गया है, बैटर की कंसिस्टेंसी देख लीजिए। अब इसको एक six by six cake tin के अंदर हम डालेंगे। मैं इससे आपको pastry सिखाने वाली हूँ। अब मैं बैटर को केक टिन के अंदर डाल देती हूँ। अब एक स्पैचुला से बैटर को चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। जो कोन कॉर्नर है वहाँ पे स्प्रेड कर देंगे ताकि अच्छे से बेक हो। अब केक टिन को थोड़ा सा टैप कर लेते हैं। अब इसको मैं ओवन में बेक होने के लिए रख देती हूँ। तीस मिनट बाद हमारा केक बन के तैयार है। स्क्वायर से मैंने चेक कर लिया था, ये देखिए कितना सॉफ्ट है। नेक्स्ट क्लास में हम इससे pastry बनाना सीखेंगे। अगर आपकी जानकारी में कोई है जिनको cake class करना है या सीखना है तो प्लीज़ उनको ये वीडियो शेयर कर दीजिए, उनको क्लास में ज्वाइन करने के लिए बोलिए।